गाय का क्यों किसी भी प्रश्न पर कानून हाथ में लेना, हिंसा करना, तोड़फोड़ करना, ये अत्यंत अनुचित अपराध है और उस पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, अपराधियों को सजा होनी चाहिए। परंतु गाय ये परंपरागत श्रद्धा का विषय तो है ही, मानव बिंदु माना जाता है। गाय, मैं जानवरों जानवरों का डॉक्टर हूं, मैं जानता हूं उस शास्त्र को, उसके हवाले से कह रहा हूं। अपने देश के छोटे किसान जो बहुसंख्या में है, उनके अर्थायाम का आधार गाय बन सकता है, दूसरा कुछ नहीं बन सकता। अनेक ढंग से वो गाय उपकारी है। अब सारी बातें बाहर आ रही है। ए टू मिल्क की बात होती है, पहले नहीं थी, अब मालूम हो गया विज्ञान को। तो गोरक्षा तो होनी चाहिए, संविधान का भी मार्गदर्शक तत्व है, तो उसका पालन करना चाहिए। लेकिन गौरक्षा केवल कानून से नहीं होती। गौरक्षा करने वाले देश के नागरिक गाय को पहले रखे, वो गाय को रखेंगे नहीं और खुला छोड़ देंगे तो उपद्रव होगा। तो गोरक्षा के बारे में आस्था पर प्रश्न लगता है। इसलिए गौ संवर्धन, इसका विचार होना चाहिए। गाय के जितने सारे उपयोग हैं सामान्य रोजमर्रा के जीवन में, वो कैसे आज लागू किए जाए, कैसे उसका ज्ञान दिया जाए, कैसे तकनीकी का उपयोग करके उसको घर घर तक पहुंचाया जाए, इस पर बहुत लोग काम कर रहे हैं। वो गोरक्षा की बात करते हैं, वो लिंचिंग करने वालों में नहीं है, वो समाज की भलाई के लिए काम कर रहे हैं, सात्विक प्रकृति के लोग हैं, केवल संघ के स्वयंसेवक भी नहीं है, पूरा का पूरा जैन समाज इस पर तुला है, और भी अनेक लोग हैं। अच्छी गौशालाएं चलाने वाले, भक्ति से चलाने वाले मुसलमान भी अपने देश में बहुत जगह है। तो इन सब लोगों को लिंचिंग के साथ कभी जोड़ना नहीं चाहिए, उनके कार्य को प्रोत्साहन मिलना चाहिए, क्योंकि वो अपने देश के सामान्य व्यक्ति के हित का काम है, अपने देश की अर्थव्यवस्था में एक बड़ा आधार साबित हो सकता है। और इसलिए गौ तस्कर हमला करते हैं तो उसको भी अब लिंचिंग पर आवाज करते हैं, और गौ तस्कर हमला करते और हिंसा करते उस पर आवाज नहीं होती। ये दोगली प्रवृत्ति छोड़नी चाहिए।